अब शुरू कर। लिसन तो भाई, हम बात कर रहे हैं गर्मियों के मौसम की, ठीक है? गर्मियों का मौसम है, आपकी छत मार्बल की है, टनाटन बिल्कुल, और दिन के बज रहे हैं बारह। तो सोचो छत कैसी होगी जा टाइम पे? बढ़िया, चकाचक गर्म होगी होगी कि नहीं होगी? अब मैं तुमसे कहूँ कि भैया भाजा के बैठो, ठीक है? कोई मैट वैट कुछ नहीं है, कोई चटाई वटाई नहीं है, सीधा जाके मार्बल पे बैठ जाओ। बैठ जाओगे? बड़े जिगर वाले हो जो बैठ जाओगे, पर मज़ा आ जाएगा। सही बोल रहा हूँ? <laughs> मज़ा आ जाएगा जब हम बैठेंगे तो। कारण? कारण ये है कि जब आप बैठेंगे तो क्या था, जो हीट छत थी ना, छत वो भयंकर गर्म थी, यानी वो हाई टेम्परेचर पे थी, और उसकी तुलना में आपकी जो बॉडी थी वो लो टेम्परेचर पे थी। जब आप बैठ गए तो हीट का फ्लो हुआ कहाँ से कहाँ की तरफ़, छत से आपकी तरफ़, जिसकी वजह से आपको गर्म महसूस हुआ। सही बोल रहा हूँ? बोलो। ठंड पड़ रही है भैरंट, दिसंबर और जनवरी, जनवरी की ठंड समझो तुम, समझ गए ना कैसी जनवरी में ठंड पत्ते बढ़िया। और सुबह ही सुबह जब तुम कोचिंग में जाते हो, वहाँ पे लोहे की बेंच रखी होते हैं, लोहे की बेंच, ठीक है, और फिर तुम बैठते हो तो मज़ा आ जाता है। ठंडा लगता है या गर्म लगता है? ठंडा लगता है। सही बोल रहा हूँ? कारण ठंडा क्यों लग रहा है? क्योंकि सर्दियों में जब आप आए थे रजाई में से उठ के तो आप गर्म थे, आपकी बॉडी हाई टेम्परेचर पे थी। जिस बेंच पे आप बैठे वो लो टेम्परेचर पे थी। जैसे ही आप बैठ गए तो दोनों बॉडीज कांटेक्ट में आ गई, बेंच आपके कांटेक्ट में आ गई, तो हीट का फ्लो हुआ। और हीट का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ हुआ? हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ़, यानी आपकी बॉडी से बेंच की तरफ़, ठीक है। और सोचो आप बैठ गए और चार पाँच दस मिनट है गए हैं, फिर थोड़ी देर बाद एक और बच्चा आओ, माने कहीं सरक जा, तो दिमाग पे जड पच जाती है, बोले ऐसे कैसे सरक जाऊँ? बोलो, सही बोल रहा हूँ कि नहीं बोल रहा हूँ? बात समझ में आ रही है? सरकवे की इच्छा तो ना हो, क्यों ना इच्छा हो, आखिर ऐसा का है गो? तो ऐसा ये है गो कि ता जगह पे हम बैठे, वो जगह पहले ठंडी थी, लेकिन थोड़ी देर बाद नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गई, आपकी बॉडी के टेम्परेचर पे आ गई, जिसकी वजह से अब आपको ठंडा नहीं लग रहा। अगर कहता हूँ तो मैं सरकना पर तो तुम फिर सीधे पच जाओगे। सही बोल रहा हूँ? <laughs> बोलो। मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि जब आप लोहे की बेंच में बैठे थे तो आपकी बॉडी हाई टेम्परेचर पे थी और जो लोहे की बेंच थी वो लो टेम्परेचर पे थी। और जब अलग अलग टेम्परेचर की बॉडीज को कांटेक्ट में रखा गया तो हीट का ट्रांसफ़र हुआ। क्या हुआ? हीट का ट्रांसफ़र हुआ। कहाँ से कहाँ की तरफ़ हुआ? हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ़। कहाँ से कहाँ की तरफ़? हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ़। यानी हीट का जो फ्लो होता है that is always from high temperature to low temperature ठीक है? होता है ना? अब कब तक होता है? कब तक होता है? तो ये तब तक होता है जब तक कि दोनों के टेम्परेचर सेम ना हो जाए। जैसे ही दोनों के टेम्परेचर सेम हो जाते हैं हीट का फ्लो बंद हो जाता है। एक और एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, समझने की कोशिश करिएगा। करेंगे कोशिश? करिए कोशिश। सुने, क्या पढ़ रहे हो? फिजिक्स, वेरी गुड। मैं क्या पढ़ा रहा हूँ? फिजिक्स, है ना? अब हम दोनों में फ़र्क क्या है कि आपकी फिजिक्स का लेवल थोड़ा सा कम है और मेरा थोड़ा सा ज़्यादा है, राइट? मैं हाई लेवल पे हूँ, आप लो लेवल पे हो, तो नॉलेज का फ्लो हो रहा है, नॉलेज का फ्लो हो रहा है। कहाँ से कहाँ की तरफ़? हाई लेवल से लो लेवल की तरफ़, हाई लेवल से लो लेवल की तरफ़। सही बोल रहा हूँ? और ये नॉलेज का फ्लो कब तक होता रहेगा? ये नॉलेज का फ्लो कब तक होता रहेगा? जब तक कि दोनों की नॉलेज सेम ना हो जाए। सही बोल रहा हूँ? मैंने एक दिन एक से पूछा, ऐसे ही पढ़ा रहा था, मैंने पूछा नॉलेज का फ्लो कब तक होता रहेगा? तो बच्चा बोलता है जब तक हम फ़ीस देते रहेंगे। <laughs> तो खैर जो भी है, तो कुल मिला के बात यह नॉलेज का फ्लो कब तक होता रहेगा, ये बात भी हालाँकि सही है वैसे, नो डाउट, क्लियर। तो नॉलेज का फ्लो तब तक होता रहेगा जब तक कि हम दोनों के नॉलेज का लेवल सेम ना हो जाए। क्लियर? जैसे नॉलेज का लेवल सेम हो जाएगा, आप यकीन मानिएगा क्या आप पढ़ने आओगे? तो कहे तो मैं आवा तो है। सही बोल रहा हूँ ना? क्लियर? नॉलेज का फ्लो बंद हो जाएगा, है ना? तो किसी भी चीज़ का जो फ्लो होता है ना, वो हमेशा हाई लेवल से लो लेवल की तरफ़ होता है। कहाँ से कहाँ की तरफ़ होता है? हाई लेवल से लो लेवल की तरफ़। क्लियर? तो मैंने आपको सिंपल सा एक एग्जांपल दिया, जैसे ये एक बॉडी है और ये दूसरी बॉडी है, और इन दोनों बॉडीज को आपस में कांटेक्ट में रख दूँ। अभी कांटेक्ट में रखा है, ये सपोज़ करो हाई टेम्परेचर पर है और ये लो टेम्परेचर पर है। आपको बोर्ड पे जो लिख रहा हूँ वो प्रॉपर दिख रही है या नहीं दिख रही है? दिख रही है? ओके। तो जब मैंने दो अलग अलग टेम्परेचर की बॉडीज को आपस में एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में कर दिया तो हीट का फ्लो हुआ। बताओ हीट एह फ्लो होगी या एह फ्लो होगी? क्या है?
इशारा चाहिए, मैं गूँगे तोता नहीं चाहिए तो रैपटा दूँगा, खींच के यहीं से, सही बोल रहा हूँ। स्पेशल डिवाइस है, स्पेशल सॉफ्टवेयर मैंने डाउनलोड करवाया है इसमें, जहीं ते चांटा पड़ेगा सीधा तुम्हारे मोबाइल तुम्हारी कनपटी चटका देगा वहीं ते ही। क्लियर? हाँ तो यहाँ तक बात समझ में आ रही है, हीट का फ्लो हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ़ होता है, तो हीट एह या एह हाँ हाँ क्लियर, ऐसे सही बोल रहा हूँ ना? Heat is always flowing from high temperature to low temperature. Scene clear है सभी को? और ये हीट का फ्लो तब तक होता रहेगा जब तक कि दोनों के टेम्परेचर सेम ना हो जाए। जैसे ही दोनों के टेम्परेचर सेम हो जाएँगे, हीट का फ्लो बंद हो जाएगा। क्लियर? इस सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। आप लोगों ने पढ़ा होगा केमिस्ट्री वगैरह में, राइट? थर्मल इक्विलिब्रियम। ज्यादा दिमाग पे दिमाग का दही नहीं करना, मूड में पीर होती है ना। क्लियर? ओके, तो पीर मत <laughs> पीर मत करो। तो फ़िलहाल उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ में आ गई होगी, हीट का फ्लो जो होता है that is always from high temperature to low temperature. Clear? और ऐसा तब तक होता है जब तक कि दोनों के टेम्परेचर सेम ना हो जाए। जैसे ही दोनों के टेम्परेचर सेम हो जाते हैं, हीट का फ्लो बंद हो जाता है। सीन क्लियर है यहाँ तक? Similarly similarly in the same way, ये दो कंडक्टर हैं, ये दो मेटालिक स्फीयर हैं, और इन दोनों मेटालिक स्फीयर को मैंने एक मेटालिक वायर से कनेक्ट कर दिया। ठीक है, क्लियर? मेटालिक वायर से मैंने इन्हें कनेक्ट कर दिया। सपोज करिए इसका वोल्टेज है 10 वोल्ट और इसका वोल्टेज है 5 वोल्ट, यानी ये हाई पोटेंशियल पर है, हाई पोटेंशियल पर है और ये लो पोटेंशियल पर है। सीन क्लियर है? Clear? This is on high potential and this is at low potential. Clear? अब कोई पूछे कि कह रहे फलाने पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ होगा? पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ होगा? तो बोलना हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ़। जिस प्रकार जिस प्रकार हीट का फ्लो हमेशा हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ़ होता है, सिमिलरली पॉजिटिव चार्ज का जो फ्लो होता है वो हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ़ होता है, और तब तक होता है जब तक कि दोनों के पोटेंशियल सेम ना हो जाए। जैसे ही दोनों के पोटेंशियल सेम हो जाएँगे, चार्ज का फ्लो होना बंद हो जाएगा, चार्ज का फ्लो होना बंद हो जाएगा। भाषा समझ में आ रही है साडी? क्लियर है? क्लियर? यानी मेरा कहने का तात्पर्य यह है बेटा कि जो जब दो अलग अलग कंडक्टर्स जो कि अलग अलग पोटेंशियल पर हैं और इन्हें एक मेटालिक वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है, एक वायर से कांटेक्ट में आना जरूरी है। समझ में आ रही है? जब तक बेंच पे बैठोगे नहीं ठंडा लगेगा कहाँ ते, सही बोल रहा हूँ ना? तो वहाँ कांटेक्ट में आए तभी तो फ्लो जारी हुआ। सिमिलरली यहाँ पर कांटेक्ट में आए तभी तो ऐसा हुआ। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? यानी कांटेक्ट होना बहुत जरूरी है। अब वो जरूरी नहीं है कि मैं मेटालिक वायर के थ्रू ही कनेक्ट करूँ, मैं चिपका के भी रख सकता हूँ दोनों को। नहीं आई मेरी बात समझ में? क्लियर? समझ गए? ओके। तो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ होता है? हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ़ होता है। Clear? Clear? Positive charge is always flowing from high potential to low potential. और कब तक होता है? जब तक कि दोनों के पोटेंशियल सेम ना हो जाए। जैसे ही दोनों के पोटेंशियल सेम हो जाएँगे, चार्ज का फ्लो होना बंद हो जाएगा, चार्ज का फ्लो होना बंद हो जाएगा। जैसे कोई ने ओटी पूछ ली, दो मेटेलिक कंडक्टर है, इन्हें एक वायर से मैंने कनेक्ट कर दिया, ये भी पाँच वोल्ट पे, ये भी पाँच वोल्ट है, तो चार्ज फ्लो होगा क्या?
तो बोल देना कोई चार्ज फ्लो नहीं होगा क्योंकि दोनों के पोटेंशियल सेम है। समझ गए? क्लियर? साड़ी दूसरी बात, तो मैंने पूछा, अभी मैं पूछ रहा हूं ये 10 वोल्ट पे, ये 5 वोल्ट पे, तो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कैसे होगा? ऐसे, ऐसे, कैसे? ऐसे, है ना, हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। लेकिन को पट्ठा अगर मोते यूं पूछो मारे कि काई नेगेटिव चार्ज का फ्लो कहां से कहां की तरफ होगा, तो उल्टा हो जाएगा। जब पॉजिटिव चार्ज का फ्लो ऐसे हो रहा है तो नेगेटिव चार्ज का फ्लो हम कहां से कहां की तरफ बोलेंगे? लो पोटेंशियल से हाई पोटेंशियल की तरफ। सीन क्लियर है? समझ में आ रही है बात? क्लियर? क्लियर? जब दो चार्ज कंडक्टर्स को एक दूसरे के साथ कनेक्ट किया जाता है तो positive charge is flowing always from high potential to low potential, but negative charge is flowing from low potential to high potential. उम्मीद करता हूं मेरी भाषा आपको समझ में आ गई होगी। आ गई ना? नहीं आई? आई? आ गई? को अगर ऐसे पूछ लोगे तो चटका दोगे? इतने पूछ क्या लेना होते हैं, बता दोगे ना उसको? तो जल्दी से फटाफट राजा बेटा की तरह ये चैप्टर की शुरुआत नोट से हुई है, तो पहले तो यार नोट है चटकाओ। फिगर पे फोकस मत करना, फिगर पे अभी हम लोग डिस्कशन करेंगे, बाकी का पढ़ लो। मेरे ख्याल से हो गया होगा। नोट समझ में आता है आपको? आगे बढ़ूं बच्चों? बोलते क्यों नहीं हो, क्या हो जाता है तुम्हें? आगे बढ़ू? ओके, ये नोट समझ में आ गया, रीडिंग लेनी है, कुल मिला के बात यह है। तो दो अलग-अलग चार्ज कंडक्टर्स को एक दूसरे के साथ अगर कनेक्ट किया जाएगा तो चार्ज का फ्लो कहां से कहां की तरफ होता है, ये बात आपको पल्ले पड़ती है। सही बोल रहा हूं मैं? ओके ठीक है, अगर ये बात आपको समझ में आती है तो मैं आगे की बात पे आता हूं, ध्यान से सुनिएगा। लुक, सुने, कोई पूछे अर्थ का पोटेंशियल क्या होता है, अर्थ का पोटेंशियल, कोई पूछा अर्थ का पोटेंशियल कितना होता है तो बोलना जीरो। याद रखना ओटी वगैरह में बहुत पूछा जाता है। The potential of the earth is zero. Clear? Potential of the earth is zero. Clear? अब आप गौर से देखिए, इधर देखिए, इससे पहले कि मैं ये देखूँ, हालाँकि जो बात मैं अभी बताने जा रहा हूँ, चैप्टर नंबर थ्री में करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ाऊँगा, वहाँ बताऊँगा इस बात को, ठीक है? वहाँ मैं बताऊँगा इस बात को, पर फ़िलहाल अभी भी जानना ज़रूरी है तो यहाँ भी बता रहा हूँ, ठीक है? तो ध्यान से सुनेंगे। चैप्टर थ्री में भी बताऊँगा, पर यहाँ भी बताना ज़रूरी है और आपको आना भी ज़रूरी है बार बार लगेगा ये चीज़, ठीक है? तो सुने ध्यान से। वैसे आप जानते हो, ला आप ही तो पूछ लो, ला बताइए, देखे कौन सा बतावेगा मुँह पे थी। ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की डायरेक्शन है, हथिये के नाने, बोलो हथिये के नाने। ये पॉजिटिव चार्ज इधर हो, कितने जाएगा बताओ। देखो मैंने कहीं बता दे, मैंने कहीं बता दोगे, यानी पॉजिटिव चार्ज इधर जा रहा है। समझ में आ रही है बात? कहने का तात्पर्य यह है कि पॉजिटिव चार्ज जिस डायरेक्शन में जाते हैं वही इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की डायरेक्शन होती है। तो क्या यार इस इलेक्ट्रिक फ़ील्ड को मैं करंट नहीं बोल सकता? वही तो एक ही बात है। क्लियर? कहने का तात्पर्य मैं आपको यह समझाना चाहता हूँ कि पॉजिटिव चार्ज अगर न्यो जागो तो करंट की डायरेक्शन भी ऐसे ही होगी। समझ में आ रही है? यही चीज़ तो है यहाँ पर। पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में ही होता है। समझ में आई बात? क्लियर है? तो वही चीज़ है ये, सेम, अलग कुछ अलग कुछ नहीं है। क्लियर? मेरा कहने, जो लोग नए खिलाड़ी हैं जिनका पहला दिन है वो ऐसे समझे, भैया करंट की जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में होती है। पॉजिटिव चार्ज इशारे से करना, अब आप लोग भी करना है ना, जहाँ जहाँ पॉजिटिव चार्ज आएँगे वहाँ वहाँ करंट जाएगा। तुमने घर में देखा होगा, जैसे तुम गत्ते निकले तो घर में छोटे छोटे चिल्लर होती है ना, तो जैसे ही आप निकले वो तुम्हारे पीछे पीछे चल देते हैं। सही है कि नहीं? हम जाएँगे, हम जाएँगे। क्लियर होता है कि नहीं होता? बोलो। <clears throat> सिमिलरली जहाँ जहाँ पॉजिटिव चार्ज आता है वहीं वहीं करंट की डायरेक्शन होती है। जैसे पॉजिटिव चार्ज अगर न्यो जाओ तो करंट की डायरेक्शन कैसे होगी बताओ? हाँ जय लंग। अब मैं उंगली करता जा रहा हूँ, आप बताते जाना। पॉजिटिव चार्ज ऐसे जा रहा है, हैं? हाँ जबरई मत करो, कमाल है गई भगवान कसम। हम्म हम्म हाँ शाबाश, ठीक है। यानी कहने का तात्पर्य यह है, करंट की जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में ही होती है। अभी यूज़ होगा इसलिए बोल रहा हूँ, करंट की जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में ही होती है। क्लियर? दूसरी बात, नेगेटिव चार्ज अगर ऐसे जा रहा है तो करंट की डायरेक्शन ऐसे होगी। यानी करंट की जो डायरेक्शन होती है वो नेगेटिव चार्ज की हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में होती है और पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में होती है। ये बात ध्यान रखना, आप चाहो तो बना लो इसको कहीं भी। क्लियर? पॉजिटिव चार्ज अगर ऐसे जा रहा है तो करंट की डायरेक्शन ऐसे होगी और नेगेटिव चार्ज ऐसे जा रहा है तो करंट की डायरेक्शन अपोजिट होगी। बना लिया सबने?
हो गया? चलो आ जाओ, गेम खेलते हैं फिर। चलो आ जाओ, हाथ की एक्सरसाइज कराऊं तो आएगी बढ़िया फर्स्ट क्लास, ठीक है? तो समझ गए, करंट की डायरेक्शन पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में होती है और नेगेटिव चार्ज के अपोजिट होती है, ठीक है? ओके, चलो आ जाओ। मैं चार्ज बोलता जाऊँगा, आप अपने कंसंट्रेट करते हुए हाथ मारना इधर उधर, जबरदस्ती हाथ मत फेंक मारी हो, हाँ निकल जाओ कंधा में ते। सुने, तो पॉजिटिव चार्ज यूँ जा रहा है तो करंट यूँ ही जाओ, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज यूँ जा रहा है तो करंट यूँ ही जाओ। प्रोटॉन जा रहे हैं यूँ, प्रोटॉन, प्रोटॉन बताओ क्या कर रहे हो अनुराग धाकरे? प्रोटॉन तेई लंग जा रहे हो, अब न्यो नहीं होगा तो न्यो तो होगा ही होगा, सही है कि नहीं भैया? प्रोटॉन, प्रोटॉन बोले तो प्रोटॉन, अब यहाँ कॉमन सेंस लगाना है, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है ना, प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। अब मैंने बोला प्रोटॉन न्यो जा रहा हो तो जाकर मतलब करंट न्यो ही जा रहा हो, क्योंकि प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। सही बोल रहा हूँ, बात समझ में आ रही है? अच्छा, इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन न्यो जा रहा हो, इलेक्ट्रॉन, हम्म। हाँ तो करंट नीचे, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है, वो इलेक्ट्रॉन न्यो जाएगा तो करंट न्यो जाएगा। समझ में आई बात? क्लियर है? समझ गए? यानी कहने का तात्पर्य ये, करंट की जो डायरेक्शन होती है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में होती है और नेगेटिव चार्ज के हमेशा अपोजिट होती है, ठीक है। अब मैं आपके सामने, और अर्थ का पोटेंशियल कितना होता है अभी कितना बताया? जीरो। अब मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चन रखता हूँ, अलग-अलग सिचुएशन में अलग-अलग आंसर होंगे, you have to tell me, clear? तो ध्यान से देखिएगा। ये एक पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर है, ठीक है, और इसको मैंने ये कनेक्ट कर दिया किससे? ये जो सिंबल जब भी बनता है ना, आदत डाल लो, आज बता रहा हूँ आपको, वैसे पता नहीं कि नहीं पता, अर्थ का सिंबल है ये, this is the symbol of earth, clear? किसी भी जगह अगर ऐसे डिजाइन बना हुआ हो ना ऐसे करके, तो अर्थ है। केवल दो डंडी बनी हो तो ये बैटरी को रिप्रेजेंट करता है, पढ़ा होगा आपने, बैटरी तो जानते होगे, है ना, क्लियर? खैर, लेकिन इसको क्या बोलते हैं? अर्थ। या इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर मैंने पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर को अर्थ के साथ कनेक्ट कर दिया, है ना। आओ एक और फिगर देखते हैं। ये नेगेटिवली चार्ज कंडक्टर है, ये भी अर्थ से जुड़ा हुआ है, क्लियर? दोनों ही अर्थ से जुड़े हुए हैं, सही बोल रहा हूँ? अच्छा, मैंने सुना है अर्थ का पोटेंशियल जीरो होता है, बोलो, अर्थ का पोटेंशियल जीरो वोल्ट होता है। अब ये पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर है, हाई पोटेंशियल पर है, इसके कंपेयर ये जीरो पे है, ये पॉजिटिव पे है, इसका मतलब ये हाई पोटेंशियल पर है, ये अर्थ के कंपेयर में लो पोटेंशियल पर है। सही बोल रहा हूँ? सही बोल रहा हूँ? अच्छा, कहते हैं संगत का असर होता है, ऐसा सुना है मैंने। चूतियों के साथ रहोगे, चूतिया बन जाओगे। गधों के साथ रहोगे, गधे बन जाओगे। लुच्चों के साथ रहोगे, लुच्चे बन जाओगे। सही बोल रहा हूँ? अर्थ का खुद का पोटेंशियल ज़ीरो वोल्ट है, उसके संपर्क में कोई भी बॉडी रखी जाए तो वो उसको अपने जैसा बना देती है, यानी वो उसके पोटेंशियल को क्या कर देती है? ज़ीरो कर देती है। क्या कर देती है? ज़ीरो कर देती है। इसके लिए साइंटिस्टों ने बोला है, रीजन भी दिया है उन्होंने। उन्होंने बोला है कि अर्थ के अंदर बहुत अधिक तादाद में इलेक्ट्रॉन्स हैं, बहुत अधिक तादाद में, क्लियर? बहुत अधिक तादाद में इलेक्ट्रॉन है। और क्या होता है, जब आप इस पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर को अर्थ के साथ कनेक्ट करते हो तो होता क्या है, जितना इस पे पॉजिटिव चार्ज होता है ठीक उतना ही इलेक्ट्रॉन अर्थ से निकल के आते हैं टी, और जितने को पॉजिटिव है मीन सब सबको न्यूट्रलाइज कर देता है। समझ में आ रही है बात? क्लियर? ओके, बात समझ में आ रही है? या अब कुछ ने बोला ये इलेक्ट्रॉन ऐसे आते हैं और इसको न्यूट्रलाइज कर देते हैं। अब सोचो, इलेक्ट्रॉन यो जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन यो जा रहे हैं, तो करंट कैसे? मैंने बताया था नेगेटिव चार्ज के हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में होता है करंट। क्या कर रहा हो इब्राहिम? आप तो पर रहे जाएँगे। इलेक्ट्रॉन यो जा रहे हैं तो करंट कैसे आएगा? हाँ, ये हो गई करंट की डायरेक्शन। समझ में आई करंट की डायरेक्शन? मैंने एरो ऐसे क्यों? अब यार पूछूँगा तो तोड़ूँगा एक एक को, पहले ही बोल रहा हूँ, इसलिए ध्यान से समझ लेना, नहीं तो कनपटी लहरा जाएगी यहाँ पे। ये बात समझ में आई आपको? अब को जा मैं यूँ पूछे इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ होगा? इलेक्ट्रॉन, ये तो करंट का फ्लो की डायरेक्शन आ गई, इलेक्ट्रॉन का फ्लो कैसे होगा? न्यो में कि न्यो में बताओ कैसे होगा? हाँ, ये इलेक्ट्रॉन का फ्लो दिखाना है तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो ऐसे होगा, बोलो। ये नेगेटिव यहाँ से इलेक्ट्रॉन जाएँगे तभी तो इन पॉजिटिव को न्यूट्रलाइज करेंगे, बोलो। और कौन है जो कह दे कि पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर को अर्थ से कनेक्ट कर दिया, तो देखो कुछ साइंटिस्टों ने बोला कि यहाँ से कुछ नेगेटिव होते हैं वो इस पे आके इसको न्यूट्रलाइज कर देते हैं, और कुछ ने क्या बोला मालूम है? कुछ ने बोला कि ये जो पॉजिटिवली चार्ज है ना, ये पॉजिटिव चार्ज इस वायर के थ्रू होता हुआ ज़मीन में चला जाता है और उसका पोटेंशियल ज़ीरो हो जाता है। तो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कैसे हुआ? ऐसे या ऐसे? ऐसे। कहानी समझ में आ रही है? इसमें अलग अलग प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाने पूछी, बताओ आप जरा मुझे, है ना, इशारे से बताना। अगर ऐसे इशारा हो तो ऐसे कर देना, नहीं तो ऐसे कर देना, ऊपर या नीचे ऐसे कर देना, समझ गए? बताना कैसे कैसे पूछ सकता है। देखो किसी ने पूछा अगर किसी पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर को अर्थ से कनेक्ट कर दिया जाए तो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ होगा?
हाँ तो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो होगा कंडक्टर से अर्थ की तरफ़, ये पॉजिटिव चार्ज का फ्लो क्लियर ऐसे भी पूछ सकता है कि जब किसी पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर को अर्थ के साथ कनेक्ट कर दिया तो नेगेटिव चार्ज का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ होगा? हाँ तो अर्थ से कंडक्टर की तरफ़। नेगेटिव चार्ज भी बोल सकता है या इलेक्ट्रॉन भी बोल सकता है, एक ही बात है क्लियर और ऐसे भी पूछ सकता है पॉजिटिव चार्ज कंडक्टर को अर्थ से कनेक्ट कर दिया तो करंट का फ्लो कहाँ से कहाँ की तरफ़ होगा? तो वो मालूम है पॉजिटिव चार्ज नहीं हो जा रहे हैं तो पॉजिटिव चार्ज की डायरेक्शन में करंट होता है तो करंट वही आ जाओ। समझ में ही नहीं आई, समझ में ही नहीं आई क्योंकि आई? तो आइए देखें कौन सा बता रहे हो मुँह पे थे आइए जहाँ मैं तुम बताइए ना। अब ये क्वेश्चन है तुम्हारे सामने टेस्टिंग तुम्हारी क्लियर ये नेगेटिवली चार्ज कंडक्टर है, इसे मैंने अर्थ के साथ कनेक्ट कर दिया तो नेगेटिव चार्ज का फ्लो कैसे होगा? क्या कर रही हो प्रभा? नेगेटिव चार्ज का फ्लो नेगेटिवली चार्ज कंडक्टर है, अर्थ के साथ कनेक्ट कर दिया तो नेगेटिव चार्ज का फ्लो कैसे होगा? नेगेटिव चार्ज का। तो ये नेगेटिव पूरा ज़मीन में चला जाएगा जो में। नहीं है बात समझ। तो नेगेटिव चार्ज बोले तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो ऐसे हो गया। समझ में आई बात? समझ में आई बात? अब जहाँ मैं कहूँ पूछो पॉजिटिव चार्ज का फ्लो कैसे होगा? तो जब नेगेटिव को न्यू एरो तो पॉजिटिव को न्यू होगा। नहीं है बात समझ में। क्लियर है? ओके तो ये पॉजिटिव चार्ज का फ्लो हुआ। करंट का फ्लो कैसे होगा? करंट का फ्लो करंट का फ्लो हाँ करंट का फ्लो ऐसे ही होगा जहाँ पॉजिटिव चार्ज। कहानी समझ में आ रही है आपको? क्लियर है? यानी कुल मिला के कोई भी चार्ज कंडक्टर दे देगा, अर्थ से जोड़ देगा और पूछेगा कि बता भैया ये चीज़ कहाँ से कहाँ की तरफ़ फ्लो हो रही है तो बता दोगे? क्लियर? मैं फिर से पूरी कहानी आपको एक बार बताता हूँ, ध्यान से सुनेंगे एक बार फिर से पूरी कहानी, ठीक है? अब आप लोग समझ गए होंगे, वैसे तो मैं उम्मीद करता हूँ, फिर भी एक बार फिर से बता रहा हूँ। सुने भैया, पूरी कहानी शुरू से सुना रहा हूँ, शुरू से सुन लें। ये पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर है जिसे अर्थ से कनेक्ट कर दिया, ये नेगेटिवली चार्ज कंडक्टर है अर्थ से कनेक्ट कर दिया। साइंटिस्टों ने ये माना है कि अर्थ के अंदर बहुत अधिक तादाद में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस हैं। अर्थ के अंदर बहुत अधिक तादाद में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस है ना? पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्जेस को इलेक्ट्रॉन भी बोल सकते हैं हम लोग, है ना? बहुत अधिक तादाद में, जितने पॉजिटिव है उतने नेगेटिव है, टोटल मिला के कहानी खत्म, पहुँचा फिर वो, क्लियर? और ये इनफाइनाइट तादाद में, तो पॉजिटिव जितने पॉजिटिव है उतने ही नेगेटिव है, तो इसका मतलब अर्थ का पोटेंशियल ज़ीरो हो गया। सीन क्लियर है? अब क्या होता है, जब इसे पॉजिटिवली चार्ज कंडक्टर से कनेक्ट किया जाता है तो कुछ साइंटिस्टों ने बोला कि यहाँ से कुछ नेगेटिव आ जाते हैं और इन्हें खत्म कर देते हैं, ठीक है? समझ में आई जो मैंने वेल बोला, ठीक है? और कुछ ने ये बोला इसका रीजन कि भैया यहाँ से कछु पॉजिटिव ज़मीन में चले जाते हैं। अब जहाँ मैं वैसे इनफाइनाइट तादाद में जहाँ मैं दो चार छह और चले जाएँगे तो कोई फ़र्क पड़ेगा होगा यहाँ पे? नहीं पड़ेगा। बात समझ में आ रही है आप सभी लोगों को? तो कुल मिला के बात ये, अगर ऐसा सीन उसने दे दिया और तुमसे अगर पूछ मारा कि भैया कहाँ थे कहाँ, पॉजिटिव चार्ज कहाँ थे कहाँ, नेगेटिव चार्ज कहाँ थे कहाँ, करंट कहाँ थे कहाँ, तो बता दोगे? अच्छा समझ गए ये बात, समझ गए? तो आपके नोट्सों में जो नोट दिया है उसमें जो फिगर बना है उसको देख लो जरा फटाफट फुर्ती से, फिर आगे की बात करता हूँ। फिगर समझ में आता है कि नहीं आता, बस ये देख लो। कल को अगर उसने घुमा घुमा के पूछा तो घुमा घुमा के बता देना है।
आगे बढ़ू। है हो अब कहा हो? फिगर देखने के लिए बोल रहा हूँ बस, और कहा मन लग गया वहाँ मैं। चलूँ आगे? नोट भी पढ़ लेना potential of the earth is zero right आगे बढ़ू। उम्मीद करता हूँ हो गया होगा सभी का, ठीक है? अगली बात पे आते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल तो देखते हैं भैया इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है। वैसे आपको बता दूँ इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आप लोगों ने नाइन टेंथ में दर्शन किए होंगे पोटेंशियल वोल्टेज है ना? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को वी से डिनोट करते हैं। ये फॉर्मूला टेंथ में दर्शन तो करा दिए जाते हैं लगे से वी बराबर W upon Q this is the formula for electric potential ठीक है? यहाँ W होता है वर्क और Q होता है चार्ज और हम सभी लोग ये जानते हैं वर्क को हम लोग जूल में नापते हैं, जूल में। पता है आपको work is measured in joule work की यूनिट जूल होती है और चार्ज को हम लोग कूलाम में नापते हैं तो चार्ज की यूनिट होगी कूलाम। क्लियर कोई पूछे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का यूनिट क्या होता है? तो बोलना joule per coulomb joule per coulomb. इसके अलावा अब ये याद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि फॉर्मूला याद है तो अपन ये यूनिट निकाल सकते हैं। दूसरा यूनिट इसका होता है वोल्ट। पोटेंशियल को काय में नापा जाता है? वोल्ट में। ये यूनिट आपको याद करनी पड़ेगी। समझ में आ रही है बात? क्लियर? दो यूनिट होते हैं इसके, जूल पर कूलाम या फिर वोल्ट। क्लियर? ये जो यूनिट है that is in SI system. कौन से सिस्टम में ये यूनिट? एसआई सिस्टम में। सीजीएस सिस्टम में किसी पट्टे ने पूछ लिया सीजीएस सिस्टम में क्या यूनिट होगा? तो सुने भैया, वर्क को सीजीएस सिस्टम में अर्ग में नापा जाता है, इलेवेंथ में पढ़ा होगा आपने अर्ग, ठीक है। कूलाम, कूलाम की जगह चैप्टर वन में पढ़ा चुका हूँ, कूलाम का सीजीएस यूनिट क्या होता है? चार्ज का CGS unit stat coulomb. Very good Kushwaha ji, stat coulomb. समझ में आ रही है बात? बोर्ड पे जो लिख रहा हूं आपको दिखाई दे रहा है प्रॉपर? ओके। ये वोल्ट है तो वोल्ट को हम लोग बोल देते हैं स्टैट वोल्ट, तो ये इसके सीजीएस यूनिट हो गए, ठीक है बॉस। कौन से यूनिट हो गए? सीजीएस यूनिट हो गए। क्लियर? आपको तो वोल्ट और स्टैट वोल्ट पे फोकस करना है, ये तो आप निकाल सकते हो फॉर्मूले से, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। खैर अपने को इससे कोई लेना देना नहीं है, अपने को समझना है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता क्या है। टीवी वीवी देखने का टाइम वाइम मिल जाता है क्या आप लोगों को आजकल, कि नहीं मिलता? नहीं मिलता। एक आध दो तो देखते होगे वैसे, है कि नहीं देखते? अच्छा, रियलिटी शोज देखते हो? नहीं देखते। डांस इंडिया डांस वगैरह टाइप आते हैं ना ये, वो बात रहना ना देखा तो मैं क्या कर दूंगा मैं, क्लियर? तो उसमें जो जजेस आते हैं ना, जजेस, जजेस जब कोई बच्चा कोई परफॉर्म करता है तो उसको देखे बड़ा पोटेंशियल है आपके बच्चे में, है ना, बड़ा पोटेंशियल है आपके बच्चे में। क्या को मतलब क्या है?
कि आपका बच्चा बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा कर सकता है। यही तो मतलब है। आपके मम्मी पापा ने कभी कहा आपको ऐसा आज तक? कभी नहीं कहा। मैं कह रहा हूँ आप लोगों के अंदर बहुत पोटेंशियल है, बहुत पोटेंशियल, और आप लोग बहुत आगे जाओगे, don't worry. पता है मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? पूछो मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ? मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि न जाने कितने ही सारे बच्चे आपके जो कोलीग्स हैं वो अपने घरों में बैठे हुए हैं, कहीं नहीं पढ़ रहे हैं, वो इंतजार कर रहे हैं कि भैया कब खुलेगो तब मैं पढ़ेगा। पर आपने डिसीजन लिया, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है बेटा, और जिंदगी में यही चीजें मेंटेन करना। मुंबई का कोई रहने वाला है और वो यूँ सोचे कि घर से मैं तभी घर से मैं उस कंडीशन में निकलूँगा, उस पल पे निकलूँगा कि जैसे ही मैं निकलूं तो मुझे सारे सिग्नल ग्रीन मिले, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? ऐसा कभी पॉसिबल नहीं है बेटा। बिगिनिंग करना बहुत जरूरी है। अगर आप किसी भी चीज की बिगिनिंग नहीं कर सकते ना, आप बेकार हो, सोच सोच के मर जाओगे, सही बता रहा हूं आपको। इसलिए इनिशिएटिव लेना बहुत जरूरी है। आपने जो इनिशिएटिव लिया ये बहुत बड़ी बात है। ये क्लियर इस बात का इंडिकेशन है कि आप लोग आगे जाओगे, don't worry, है ना। खैर जो भी है, पूरी कहानी सुनाता समय नहीं है मेरे पास। तो V is equal to, तो जजेस की अगर हम बात करें तो जजेस ऐसा बोलते हैं कि भैया बड़ा पोटेंशियल है आपके बच्चे में, है ना, कुछ अच्छा कर सकता है, है ना। तो मतलब पोटेंशियल बताता है कि हाँ यार बंदा है, सही बोल रहा हूं ना, क्लियर, ओके, अच्छी बात है। अच्छा एक बात बता, मैंने तुम्हें इतना पढ़ा दिया तो इतने एक साल भर में जो तो सीख ही गए होगे, इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होने के लिए जिम्मेदार कौन होता है? कौन ना बता रहा हूं, एक आध तो बता दो यार। हाँ काफी सारे लोग बोल रहे हैं चार्ज, वेरी गुड, समझ गया, समझ गया मैं, ठीक है। चार्ज, चार्ज बोलना चाहते हो ना आप लोग, चार्ज मैं समझ गया। यानी आप लोगों के हिसाब से इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होने के लिए जिम्मेदार होता है चार्ज। जैसे मैग्नेट के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड पैदा होती है, लट्टू के चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होती है, सिमिलरली चार्ज के चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हो रही है। क्या पैदा हो रही है? इलेक्ट्रिक फील्ड। सीन क्लियर है? चार्ज के चारों तरफ क्या पैदा हो गया? ये इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हो गई। क्या आपको दिख रही है इलेक्ट्रिक फील्ड ये, है ना, चार्ज के चारों तरफ? ये सब मैं चैप्टर वन में करा चुका हूं आपको ऑलरेडी, ठीक है। अब ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हुई, तो आप मुझे बताओ, एक बंदा ये खड़ा हुआ है, स्मार्ट बंदा मेरी तरह, और ये आप खड़े हुए हो, राइट। अब मुझे ये बताओ, झटका ज्यादा किसको लगेगा? इसको, इसको ज्यादा लगेगा? वो ये निपटाओगे तुम, क्लियर? मैं ये वाला हूं लेकिन, क्लियर? खैर, तो जो पास में उसको झटका ज्यादा लगेगा, जो दूर है उसको झटका कम लगेगा। यानी कहने का तात्पर्य ये है कि यहां पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ज्यादा होगा, यहां पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कम होगा। समझ में आई बात? यानी मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के अंदर अलग अलग पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू अलग अलग होती है। बात समझ में आई? समझ में आई? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के अंदर अलग अलग पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू अलग अलग होती है। ये बात दिमाग में बैठती है आपके, है ना? ठीक है। चलो, अच्छी बात है। ये इलेक्ट्रिक फ़ील्ड पैदा हुआ कैपिटल क्यू की वजह से। थोड़ी देर के लिए ये मानो <clears throat> कि ये कैपिटल क्यू आपका घर है। Clear? This is your house, okay. अब जहाँ पे ये एक बंदा आके यहाँ रहना चाहता है, स्मॉल क्यू यहाँ पर आके रहना चाहता है, चाहे स्मॉल क्यू मान लो, चाहे plus one coulomb, plus one coulomb बोले तो यूनिट पॉजिटिव चार्ज। आपने पढ़ा था किसी भी डेफिनेशन को बनाने के लिए चीज़ों को वन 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 मान लिया जाता है, बोलो मान लिया जाता है कि नहीं मान लिया जाता? क्यू बराबर प्लस वन रखूँगा तो वी बराबर डब्ल्यू आ जाएगा यहाँ पर, बोलो यस और नो। तो देखिएगा ध्यान से, ये जो है ये इलाका किसका है? कैपिटल क्यू का। क्लियर? किसका इलाका है? किसका इलाका है? कैपिटल क्यू का। और इस इलाके में स्मॉल क्यू आके, ध्यान रखना पहले ही बोल रहा हूँ, यही डेफिनेशन है, यही तो आधो चैप्टर क्लियर हो। क्लियर? अगर ये डेफिनेशन आ गई तो सब कुछ आ गया, और ये डेफिनेशन आने आई तो पहुँचा सो फिर जाओ, कछु आ जाए तो गारंटी है। क्लियर है? इसलिए इस डेफिनेशन पे ताकत सबसे ज़्यादा लगाना। अब इस इलाके में स्मॉल क्यू आके रहने लगा, तो एक बात बताओ, ये ये आप हो, ये आपका घर है, है ना, और इसमें कोई आके यहाँ पर रहने लगा तो तुम यार रहने दोगे? वो तो कब्जा करें चाह रहे आए घर पे, करन दोगे? बिड़ा दोगे? है? बोलो बिड़ा दोगे? और इसे इतना मारोगे, इतना मारोगे, इतनी दूर तक फेंकोगे कि जो इनफाइनाइट पे जाके गिरे, लौट के ही नहीं आए। सही बोल रहा हूँ ना? बोलो कि दोबारा कमो दर्शन नहीं हो जाके। सही बोल रहा हूँ? बंदूक बंदूक तो गोली मत दे दी बेचारे में। क्लियर? समझ में आ रही मेरी बात? क्लियर? तो ये जहाँ पहुँचा दो तुमने, और भाई साहब किसको पहुँचा दिया? इसको पहुँचा दिया, यूनिट पॉजिटिव चार्ज को। किसको पहुँचा दिया? दिखाई दे रहा है आपको बोर्ड पे प्रॉपर? हाँ, किसको पहुँचा दिया बाहर? आपने किसको फेंक दिया इनफाइनाइट तक? यूनिट पॉजिटिव चार्ज को। क्योंकि ये आपके घर में रहना चाहता था, तुम यार रहने नहीं दे रहे थे, तुमने फुट यहाँ थे बज्जे ठहरो बज्जर, जिन्हों कह रहे हो रेंगो, तो जही रेंगो। क्लियर? रेंगो तो जही रेंगो। तो रहने के लिए, कब्जा करने के लिए इसके अंदर क्या होना चाहिए?
पोटेंशियल। इतनी ताकत होनी चाहिए, दम होनी चाहिए उसके अंदर कि रेंगो तो यही रेंगो, रेंगो के नहीं रेंगो। समझ में आई मेरी बात? क्लियर है? इसके अंदर इतना पोटेंशियल होना चाहिए कि जिसे रोक नहीं पाए। सही बोल रहा हूं? बोलो। तो जाहिर सी बात है, तुम जब फेंक तो आए, लेकिन इसने कही रेंगो तो यही रेंगो। आप सुनना, कहानी सुनना। ये भी पॉजिटिव चार्ज है, इस पे कोई सिंबल नहीं है तो पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव। कैसा फोर्स है? अट्रैक्टिव या रिपल्सिव? इतना तो पढ़ा चुका हूं चैप्टर वन में यार। रिपल्सिव फोर्स लग रहा है, यानी रिपल्सिव फोर्स लग रहा है, यानी जीवा जाए बेड़ा रहा है इनफाइनाइट तक, पर ये यही रहना चाहता है। तो इस चार्ज को, इस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को यूनिट पॉजिटिव चार्ज बोल दो, चाहे टेस्ट चार्ज बोल दो, एक ही बात है, है ना। तो इस यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इंफिनिटी से लेके इस पॉइंट तक आने में, इस पी पॉइंट नाम दे दिया इसको, इस पॉइंट तक आने में कुछ ना कुछ वर्क डन करना पड़ेगा, क्योंकि जे तो जाए फेंक रहा है, फूट जाते फूट जाते, पर जे करा नहीं आंगो तो नहीं आंगो। क्लियर? तो इसको क्या करना पड़ेगा, इस रिपल्सिव फोर्स के अगेंस्ट कुछ ना कुछ वर्क डन करना पड़ेगा यहां तक आने में, और जितना वर्क डन इसे करना पड़ेगा उसी को बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। मेरा कहने का तात्पर्य है कि यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इंफिनिटी से लेकर इस पॉइंट तक आने में जितना वर्क डन करना पड़ता है, that work done is called electric potential. Got it guys? समझ में आ रही है मेरी बात? क्लियर? कहने का तात्पर्य फिर से बोल रहा हूं, यूनिट पॉजिटिव चार्ज को इंफिनिटी से लेके इस पॉइंट तक आने में जितना वर्क डन करना पड़ता है, that is called electric potential. Scene clear है? अभी धीरे धीरे क्लियर होगा, डोंट वरी। आप बिल्कुल ध्यान रखना, चाहे भले ही आज हमारा पूरा दिन इस डेफिनेशन को समझने में लग जाए, क्योंकि कल से तो मैं रेल चला दूंगा, इसलिए बोल रहा हूं ये डेफिनेशन आपको समझ में आना बहुत जरूरी है, तो इसलिए इस पर पूरा टाइम देंगे हम लोग, ठीक है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का कुछ लोग तो फॉर्मूला ऐसे लिख देते हैं, ठीक है, और ऐसे ही हम लोग भी यूज करेंगे, ज्यादातर हम लोग ऐसे ही, ज्यादातर नहीं हमेशा ही ऐसे लिखेंगे। पर जहां तक डेफिनेशन को लर्न करने का सवाल है, और अलग अलग टेक्स्ट बुक जैसे कल को आप पढ़ोगे तो तुम्हारे दिमाग में कि तुम पीर नहीं है जाए, तो तुम्हारे बहु बता देता हूं मैं। कुछ लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के फॉर्मूले को ऐसे लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं, तो ऐसे फॉर्मूले ने देख के तो अपन डर पे जाते हैं, सही है कि नहीं, कैसे गंदे से फॉर्मूला है ये, क्लियर? तो सुने, डरने की जरूरत नहीं है, बताता हूं आपको। जैसे यहाँ पर आपने डेफिनेशन बनाना, मैंने चैप्टर वन में भी सिखाया था, किसी भी चीज की अगर आपको डेफिनेशन बनानी हो तो चीजों को वन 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 मान लिया करते हैं। क्यू की जगह मैंने रख दिया प्लस वन कूलम, ठीक है, तो क्यू की जगह प्लस वन यहाँ रखूंगा तो मेरे को क्या हासिल हो जाएगा, यही तो हासिल होगा। बोलो भैया, सीन क्लियर है, दिखाई दे रहा है आपको प्रॉपर? दिख ही रहा होगा, देख दो, क्लियर है? तो चलो अब डेफिनेशन लर्न करने की बारी आती है, ध्यान से सुनेंगे। पर सुन लो, जो बुलवाऊं ना, बोलना कंपलसरी है, क्लियर? जो नहीं बोलेगा ना तो समझ लेना, क्लियर? ओके। ताए शर्म आते हो तो अपने घर में बैठे आवे की कोई जरूरत ना नहीं। वी, इस वी को बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। क्या क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। हम कहाँ निकाल रहे हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल? फिगर में मालूम है आपको? अ-, अच्छा, फिगर में अभी मैंने बताया था अलग अलग पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू सेम होती है या अलग अलग होती है?
सेम होती है या अलग अलग होती है? अलग अलग होती है, यानी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के अंदर अलग अलग पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की वैल्यू अलग अलग होती है। मैं किस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना चाहता हूँ? इस पॉइंट पर, इसीलिए लिखा है electric potential at point P. Clear? यहाँ पर हम लोग क्या फाइंड आउट कर रहे हैं? We are calculating the electric potential. कहाँ पे? हर पॉइंट पे अलग अलग होता है, तो पी पॉइंट पे electric potential at any point, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकाल रहे हैं, और ये पॉइंट कहाँ पर है, समझ गए कहाँ पे है? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के अंदर है। कहाँ पे है ये पॉइंट? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के अंदर है। तो मैं इसे क्या बोलूँगा? Electric potential at any point in the electric field. समझ में आया जो बोला? बोला भैया, समझ में आया जो मैंने बोला? क्या है ये? Electric potential at any point in the electric field. इतनी लाइन समझ में आई? हम लोग निकाल रहे हैं <clears throat> वी यहाँ पर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है, किसी पॉइंट पे निकाल रहे हैं, तो इसलिए मैंने बोला electric potential at any point. और पॉइंट कहाँ पर सिचुएटेड है? इलेक्ट्रिक फ़ील्ड के अंदर सिचुएटेड है, है ना? तो electric potential at any point in the electric field is equal to the amount of work done, is equal to the amount of work done. कौन सा work done? Which is done in taking a unit positive charge from infinity to that point in the electric field. इधर देखो, electric potential at any point in the electric field is equal to the amount of work done, which is done in bringing a unit positive charge from infinity to that point in the electric field. समझ में ही नहीं आई। एक बार फिर से तोड़ूँगा, पहले ही बोलना, पूछूँगा, अनुमान बना दूँगा, एक एक को पहले ही बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ एक बार और, लास्ट बार बोलूँगा। मैं फिंगर रख रहा हूँ, आप बोलना तो शायद आपको थोड़ा अच्छा लगेगा। हाँ, कम ऑन। हाँ, very good. Electric potential at any point in the electric field is equal to the amount of work done, is equal to the amount of work done. कौन सा work done? Which is done, which is done in bringing a unit positive charge from infinity to that point in the electric field. Got it? समझ में आई बात? एक बार लास्ट बार फिर से बोल रहा हूँ। Electric potential at any point in the electric field is equal to the amount of work done, which is done in bringing a unit positive charge from infinity to that point in the electric field. Got it, guys? ये एक डेफिनेशन हुई। या तो ऐसे बोल दो, और ऐसे ना बोली पर रही तो ऐसे बोल दो। ये वाली बोलोगे तो यूनिट पॉजिटिव चार्ज रखा है तब ये आई है, है ना? तो यूनिट पॉजिटिव चार्ज बोला था अपन ने डेफिनेशन में। अगर ये बोलते हो तो इसको कैसे बोलेंगे देखो, Electric potential at any point in the electric field same है, है ना? Electric potential at any point in the electric field is equal to the ratio of, is equal to the ratio of work done in bringing a test charge from infinity to that point, from infinity to that point, है ना, to the value of test charge. नहीं ये बात समझ में clear? Again I repeat, listen everyone. देखो भैया, अगर जावा ये बोलोगे तो ये तब आइए जब यूनिट पॉजिटिव चार्ज बोले, या तो फिर इसको यूज करोगे तो यूनिट पॉजिटिव चार्ज बोलना। किसको लाने ले जाने में वर्क डन कर रहे हैं? यूनिट पॉजिटिव चार्ज को। और जेवाई डेफिनेशन के हिसाब से बोल रहे हो तो फिर यूनिट पॉजिटिव चार्ज नहीं बोलोगे, टेस्ट चार्ज बोलोगे। क्या बोलोगे? Test charge. Scene clear है? दोबारा रिपीट कर रहा हूं, पहले देसी में समझो। Electric potential at any point in the electric field is equal to the ratio of W and Q, है ना? थोड़ा डिटेल में आ जाओ। W, ये, ये जो, ये जो ऊपर न्यूमरेटर रखा है W infinite से P, ये क्या है? क्या है इसको बोलो अकेले को। वर्क डन है? कौन सा work done? Work done which is done in bringing a test charge from infinity to that point. This is the work done in bringing a test charge from infinity to that point. Yes or no? और ये चीज क्या है? Test charge. तो listen again, electric potential at any point in the electric field is equal to the ratio of work done in bringing a test charge from infinity to that point to the value of test charge. I hope you understand, guys. Do you understand that? कर पाओगे? उन्हें पूछी तो मन बद दोगे आपको। तो चलो जरा फटाफट एक मिनट का समय दिया, जल्दी से फुर्ती में सुना दो मुझे जरा इस डेफिनेशन को। दोनों डेफिनेशन लिखी होंगी, पढ़ लेना, समझ जाओगे। हो गया सभी का? बोलो उपाध्याय जी, क्या कह रही हो? माइक ऑन करो या tell me.
The The amount the electric potential at any point, the electric potential at any point in the electric field is equal to the amount of work done um, which is done in taking a unit positive charge from infinity to at that point in the electric field.
शाबाश, वेरी गुड। पहली बार में डेफिनेशन इन्होंने इतनी अच्छी सुनाई कि दोबारा पूछने की गुंजाइश नहीं रही, राइट? मुझे ऐसा लगता है अब आप लोग सुना दोगे, राइट? वेरी गुड, ठीक है, आगे बढ़ता हूँ। क्लियर? <laughs> सब लोग सुना देंगे ना? नाक तो नहीं कटाओ को भाई, सुना दोगे, ठीक है, कोई बात नहीं। आगे बढ़ता हूँ। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्लियर है सभी को। पचौरी जी सुनाओ यार, आज तुमने जन्म कर्म में तो हाथ उठाया यार। हम्म।
The electric potential at any point in the electric field is equal to the amount of work done which is done to bringing a unit positive charge from infinity to uh, the point in the electric field is called the.
अरे वाह, Well done, बस मजा आ गया, शाबाश, वेरी गुड, गुड। तो मुझे लगता है आप सब लोग शायद सुना देंगे, अच्छे से याद हो गई है। और ध्यान रखना बेटा, ये वाली जो डेफिनेशन आपको बताई है ना, अगले एक दो दिन तक रेगुलरली रिवाइज करना। आप यकीन मानिएगा आपके सारे काम हो गए खत्म, ये आधा चैप्टर खत्म हो गया, चिंता मत करो आप, ठीक है ना। यही डेफिनेशन थे, आधा चैप्टर खत्म कर देंगे, क्लियर? अभी तक की अगर सारी चीजें क्लियर है तो ठीक है, मन मत देंगे। आगे बढ़ो, जाके बाद का नोट पढ़ लो, मैं बता ही चुका हूँ बातों बातों में आपको, बहुत बतरावन है गई थी तो है वो जो संग में देख लो फटाफट नोट, जाके बाद जो दो है। सीन क्लियर है? जूल पर कूलाम और वोल्ट इन एमकेएस सिस्टम या एसआई सिस्टम। चलूं आगे? बोलो, बोलते क्यों नहीं हो, क्या हो जाता है तुम्हें, बोलवे करो। चलूं आगे? ओके, कछु बड़बड़ा रहे हो तुम। आगे बढ़ता हूँ। अगली बात आती है डिफाइन पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है, डिफाइन पोटेंशियल डिफरेंस। तो पोटेंशियल डिफरेंस तो गया बाढ़ में, और बाढ़ में थी नानी, राइट? लिसन, पोटेंशियल डिफरेंस। आज मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूँ, ये बात है ना बार बार नहीं बताऊँगा, हालाँकि वैसे हर बार बतानी पड़ती है मुझे, पर आज बता रहा हूँ, आज के बाद कभी नहीं बताऊँगा, ठीक है। डिफरेंस, जब भी बात डिफरेंस निकालने की आए या चेंज निकालने की आए, तो we always use formula final value minus initial value, final value minus initial value, clear? जब भी कभी किसी चीज में चेंज निकालना हो, है ना, ये डिफरेंस निकालना हो, we always do final value minus initial value. मैं आपको समझाता हूँ इसमें क्या कहानी है, ठीक है, इसको ट्राई टू अंडरस्टैंड। आज, आज की स्थिति क्या है? हम लोग बेरोजगार हैं, बोलो सही बोल रहा हूँ? अच्छा, ईमानदारी से एक वो लोग हाथ खड़े करना जिनको आ, मम्मी पापा से पैसे मांगने में शर्म आती है, प्लीज रेज your hand. ऐसे कितने बच्चे हैं जिन्हें मम्मी पापा से पैसे मांगने में शर्म आती है?
ये काफी सारे लोग हैं इन्हें बता, मम्मी पापा तो इन्हें पैसा मांगने में शर्म आ रही है, बता हैं। तो एक बात बताऊं, मुश्किल से इतने बड़े बैच में केवल 20-22 लोग हैं जिन्हें मम्मी पापा से पैसे मांगने में शर्म आ रही है। और यकीन मानिएगा ये बहुत अच्छी बात है, होना भी चाहिए ऐसा, क्योंकि जिस एज ग्रुप में अब आप लोग जी रहे हैं ना, तो वहां थोड़ा सा ऐसा होना चाहिए। समझ में आ रही है बात? क्लियर? ओके, ऐसा होना चाहिए बेटा। बात समझ में आ रही है? क्योंकि ये कहीं ना कहीं इस बात को इंडिकेट करता है कि आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को कहीं ना कहीं समझने लगे हैं, है ना? पहली बात। बाकी का दूसरी बात ये भी बोलूंगा कि ठीक है, मैं समझ सकता हूं इस बात को कि शर्म आ रही है, पर ध्यान रखो शर्म तब ज्यादा आनी चाहिए जब हम पैसा ले रहे हैं और उसे बर्बाद कर रहे हैं, वो ज्यादा शर्मनाक स्थिति है। बाकी का कोई बात नहीं बेटा, अभी आप ले रहे हैं, मैं जानता हूं इस बात को, आपको तकलीफ होती है लेने में, और ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है, होनी भी चाहिए। जिन लोगों को नहीं होती ना तो सॉरी टू से, लेकिन होनी चाहिए। बात समझ में आ रही है? और वो जो पैसा आपको देते हैं ना, तो प्लीज यार उसे पूरी ईमानदारी के साथ खर्च करो, उसे वेस्ट मत करो, मेहनत का पैसा है वो। समझ में आ रही है मेरी बात? क्लियर? गद्दारी मत करो उनके पैसे के साथ, पूरी ईमानदारी से हमें उस पैसे को कंज्यूम करना है। ठीक है, मैं समझ सकता हूं मजबूरी आपकी लेनी पड़ रही है, लेकिन जब लो ना तो ये सोच के लो कि कल जब बड़ा हो जाऊंगा ना तो इसका कई गुना करके उनको दूंगा, तो तो मतलब है उस पैसे को लेने का, अदरवाइज बेकार है। समझ रहे हैं? मैं समझता हूं हेजिटेशन होता है, पर अभी लेने में ज्यादा संकोच मत करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं, जरूरत पड़ रही है तो ले लो। क्लियर? क्लियर है? आज ही बोल देना सर की फीस भरनी है, पैसे दे दो। क्लियर? <laughs> खैर ये तो मजाक वाली बात है, पर मैं बहुत सीरियस हूँ इस मैटर पे। तो वाकई बेटा जिन लोगों को मांगने में हेजिटेशन होता है, हालांकि माँ बाप से मांगने में कोई वैसी वाली बात नहीं है, पर समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाहता हूं आपसे, तो प्लीज यार। लेकिन हाँ, कुछ लोग पापा मुझे बाइक चाहिए, पापा मुझे ये चाहिए, ये फालतू की अनवांटेड डिमांड करना, that doesn't look good. ठीक है, ऐश करना है बिल्कुल करना है, मैं कह रहा हूँ साइकिल से चल रहे हो मोटरसाइकिल से चलो, मोटरसाइकिल से चल रहे हो कार से चलो, कार से चल रहे हो हेलीकॉप्टर से चलो, लेकिन साला खुद की कमाई का हो। समझ में आ रही है बात? खूब ऐश करो, समझ में आ रही है बात, लेकिन खुद के पैसों से यार, माँ बाप के पैसों से अपनी जरूरतें पूरी करो, शौक पूरे मत करो, तो तो मतलब है। अगर शौक भी अगर आपको माँ बाप के पैसे से पूरा करना है तो लानत है यार आपकी जिंदगी पर। समझ रहे हैं मेरी बात को? एक बात और जो मैं आप सबसे शेयर करना चाहूंगा, क्योंकि मैं देख रहा हूं आजकल की जनरेशन में ऐसा हो रहा है, कि आप में से काफ़ी सारे लोगों को अपने पेरेंट्स से ये शिकायत रहती है कि हम पे विश्वास नहीं करते। ऐसा कितने लोगों के साथ होता है रेज your hand? जिनके हाथ ऊपर है वो नीचे कर लें पहले, बाकी के लोग हैंड रेज करें कि हमारे पेरेंट्स हम पे विश्वास नहीं करते, हम पे बात बात पे शक किया जाता है और बार बार ये वो है ना। हाँ, काफी सारे लोगों को लगता है कि हमारे पेरेंट्स हम पे विश्वास नहीं करते, लेकिन साला आपने विश्वास करने लायक उनको छोड़ा ही नहीं, छोड़ा नहीं आपने विश्वास करने लायक, क्योंकि आप अपने मोबाइल में पासवर्ड डाल के रखते हैं। क्या जरूरत है वही पासवर्ड डालने की? जो काम है खुला है, जो करना है खुला करो। समझ रहे हो मेरी बात को? अगर आप पासवर्ड डालोगे तो यार सामने वाला क्या समझेगा, आप बताओ मुझे। आप फोन आ रहा है अचानक से कहीं अलग से रूम में जाके बात कर रहे हो, what does it mean बताओ आप। कल को आपके छोटे भाई बहन आपके सामने ऐसा करेंगे, आपको अच्छा लगेगा? अगर आप चाहते हो कि आपके पेरेंट्स आप पे भरोसा करें तो सबसे पहले आपको उस लायक बनना पड़ेगा। और एक बात बता दूँ, जिंदगी में दुनिया भरोसा करे ना करे साला फर्क नहीं पड़ता, लेकिन माँ बाप का भरोसा अगर एक बार तोड़ दिया ना तो पूरी जिंदगी लग जाएगी बेटा, उस भरोसे को बना नहीं पाओगे। क्योंकि रियल सपोर्ट जो होता है ना, रियल सपोर्ट वो माँ बाप का ही होता है। न चाचा, न ताऊ, न भाई, न बहन, मैं फिर बोल रहा हूँ, माँ बाप का सपोर्ट होता है। पिक्चरें देखते हो? पिक्चरें नई पिक्चरें तो खैर आजकल अलग आ गई, लेकिन पुरानी पिक्चरों में बड़ा दिखाते थे कि किसी की, किसी को भी अगर कोई तकलीफ देनी होती थी उसके बच्चे को किडनैप कर लेते थे, कर लेते थे ना, क्योंकि माँ बाप की जो जान होती है ना वो बच्चे में ही अटकी होती है। इस बात को आप शायद अभी समझ नहीं सकते, लेकिन प्लीज यार समझ रहे हो ना, उनको खुशी नहीं दे सकते तो कम से कम तकलीफ मत दो। हम्म, अगर आप उन्हें कुछ अच्छा देना चाहते हैं तो उन्हें एक अच्छे से अच्छा रिजल्ट दो, अच्छे से मेहनत करो। और ठीक है यार, हर बच्चा पढ़ाई लिखाई में अच्छा नहीं होता, मैं मानता हूँ इस बात को, और पढ़ाई लिखाई सब कुछ नहीं होती, मैं फिर बोल रहा हूँ, लेकिन अपनी लाइफ का एम्बिशन जरूर अभी डिसाइड करो यार कि जिंदगी में करना क्या है। जो भी सोचा है आपने, जो मन है आपका कि नहीं यार मेरे को नहीं पढ़ाई लिखाई करनी, तो आप पूरी ईमानदारी से सच्चाई के साथ अपने पेरेंट्स के साथ बैठेंगे और बात करेंगे तो आप यकीन मानिएगा ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो आपकी बात को ना माने, लेकिन आपकी बातों में गंभीरता होनी चाहिए। और साथ साथ नहीं पढ़ाई में मन लगता कोई दिक्कत नहीं, आप बोलो, लेकिन एक जवाब और लेके जाओ, करोगे क्या?
करोगे क्या? क्योंकि ज़िंदगी जीने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, लाइफ में ग्रो अप करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। सिनेरियो बदलता जा रहा है, सब कुछ डिजिटलाइज हो रहा है। आज आप लोग ऑनलाइन पढ़ रहे हो, सब कुछ ऑनलाइन होने जा रहा है। ये मान लीजिए प्रकृति ने अपने आप को रिफ्रेश मार दिया, अब आपको मारना पड़ेगा रिफ्रेश, नहीं मारोगे दब के मर जाओगे। समझ में आ रही है बात? इसलिए वक्त को पहचानो और बदल डालो अपने आप को। ज़िंदगी में वैल्यू उसकी है जो अपने काम को बेहतर तरीके से करता है। इस बात पे डिपेंड नहीं करता कि काम क्या करता है, तरक्की इस बात पे डिपेंड करती है कि काम को कितनी बेहतरी से करते हो। चपरासी का जॉब कैसा है? हँसते हो आप लोग, पर आपको बता दूँ चपरासी की सैलरी भी लाखों में होती है। कभी किसी मेट्रो सिटी में जाना, अच्छी अच्छी एमएनसीज कंपनी में चपरासियों का जो हेड होता है ना, है तो वो भी चपरासी, लेकिन उसके अंडर में कम से कम सौ सौ दो दो सौ लोग काम करते हैं। कारण उसके अंदर वो क्वालिटी है। समोसे वाला खूब पैसा है, खूब पैसा है समोसे के काम में। आज की डेट में तो सोशल मीडिया का जमाना है, आप दुनिया भर के मोटिवेशन लेक्चर देखते हो, आपने देखे होंगे, कोई चाय बेच बेच के करोड़पति बन गया। चलो सोचो चाय बेच रहा है, केवल चाय बेच रहा है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, काम बेटा कभी कोई छोटा बड़ा नहीं होता, लेकिन उस काम को आप कितनी शिद्दत से करते हैं, दैट मैटर्स। जो करोड़पति बनते हैं ना, वो दिन रात उनके दिमाग में ये चीज चलती रहती है, ऑटोमेटिकली चलती रहती है, ऑटोमेटिकली दिन रात चलती रहती है। आप लोगों के दिमाग में कभी कोई चीज दिन रात चली है? नहीं चलती, ज्यादातर लोगों के में नहीं चलती। दिन रात तब चलती है, आज रात को सोए हैं, सुबह चार बजे पिकनिक के लिए बुलाया गया है, रात भर नींद आती है? सच बताना, दो तीन बजे तक नींद खुल जाते हैं, अलार्म बजवे थे पहले नींद खुल जाती है। कारण इतना पैशन भरा है हमारे अंदर, पिकनिक पे जाना है, पिकनिक पे जाना है, पिकनिक में, शादी में जाना है, नानी के यहाँ जाना है। तो ऑटोमेटिकली आपने फील किया कैसी एनर्जी होती है उस टाइम आपके अंदर? सेम एनर्जी आपको अपने गोल के लिए चाहिए। जो भी गोल आप रखते हैं उसके लिए सेम एनर्जी लेवल होना चाहिए। अगर वो एनर्जी लेवल है तो आप यकीन मानिएगा वो गोल आपको अचीव होगा हंड्रेड परसेंट। टाइम लग सकता है, लेकिन फिफ्टी परसेंट शुरुआत उस दिन हो जाती है जिस दिन आपके अंदर इस बात के लिए आग लग गई और दिन रात आपको बार बार वही ख्याल और वही सपने आने लगे, तो समझ लेना आधी सफलता आपको मिल चुकी है, बाकी का प्रोसेसिंग होने में टाइम लगना है बस। मुझे मालूम है आप लोगों का अगले ट्यूशन का टाइम हो रहा होगा, माफी चाहूँगा, लेकिन प्लीज बी सीरियस, ठीक है? कोई बात नहीं, चैप्टर वन उड़ गया, कोई टेंशन नहीं है, वो मैं वीडियो अपलोड डालूँगा, दोबारा से देखना, क्लियर हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन चैप्टर टू से अब अपने लेवल को और इंप्रूव करो, ओके गाइस, ठीक है, है ना? हमें अपने मदर फादर की तरफ देखना है, उनको देखोगे ना जिंदगी में कभी कोई गलत डिसीजन ले ही नहीं पाओगे, हर एक डिसीजन सही होगा। क्लियर? चलो, have a great day to all of you guys, जय हिंद।